बड़ी खबर इस समय की, Swami Prasad Maurya जो कि BJP में मंत्री थे, योगी सरकार में छोड़कर समाजवादी पार्टी में आए और अब चुनाव हार गए हैं। इसकी एक बहुत बड़ी वजह, राजकिशोर हमारे साथ हैं, इलियास अंसारी जो कि जिला अध्यक्ष थे कुशीनगर में, वो बीएसपी में शामिल हुए। 30 से 40 परसेंट मुसलमान वोट है, अगर वो डिवाइड हुआ, वो सपा को नहीं गया, यही बड़ी हार की वजह।
देखिए, वो तो बिल्कुल रहा है, लेकिन पहले ये समझने की जरूरत है कि Swami Prasad Maurya जिनके जरिए वैतरणी पार करनी थी, वो कैसे उनके लिए लाइबिलिटी बन गए, ये समझने वाली बात है। क्योंकि वास्तविकता ये है कि शायद जहां कुशीनगर से वो लड़े थे चुनाव पडरौना से, वहां पर भी उनके जीतने की संभावनाएं बहुत कम नजर आ रही थी, ये लगातार सर्वे में आ रहा था, इसीलिए उनको अपनी सीट बदलनी थी, तो उन्हें लगा शायद ये एक अच्छा मौका हो सकता, वो वहां पर गए थे। लेकिन अक्सर दल बदलना बहुत उसका निदान।
दिबांग, दल बदलुओं के लिए एक सबक, ओम प्रकाश राजभर हार गए, Swami Prasad Maurya हार गए, सैनी हार गए।
जी हाँ, और ख़ासतौर पर वो दल बदलू जो आखिरी मौके पर दल बदलते हैं, उनके लिए ये एक बड़ा सबक है और मेरे ख्याल से लोकतंत्र के लिए एक बड़ी अच्छी बात है। इस तरह से दो दल बदल करते हैं उनको जनता को ज़रूर सबक सिखाना चाहिए। तो ये एक अच्छी खबर है लोकतंत्र के लिए।
और बंगाल चुनाव में भी हमने देखा था कि तमाम जो टीएमसी के बड़े-बड़े नेता थे वो BJP में शामिल हुए थे, लेकिन जीत में परिवर्तित नहीं कर पाए थे। ये एक बड़ा सबक।
नहीं, ये बहुत बड़ा सबक है और दिबांग ने बिल्कुल सही कहा है। जो क्रेडिबिलिटी होती है ना उनकी, लोग ये सोचते हैं ये अपने भले के लिए they want to push themselves, party change कर रहे हैं, हमारा भला नहीं चाहते, तो सारे फिक्स हो गए। बहुत अच्छा हुआ, वेस्ट बंगाल में भी ऐसा ही हुआ और यहाँ यूपी में भी ऐसे, इनको सही सबक सिखाया जनता ने।
मैं आकाशवाणी।
यूपी की तमकुही सीट से कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय लल्लू चुनाव हारे।
तो बड़ी खबर इस समय की, अजय लल्लू भी चुनाव हारे। प्रियंका गांधी का इंटरव्यू हम सुन रहे थे, उन्होंने कहा कि देखिए हमें पता है कि हम बहुत अच्छा प्रदर्शन नहीं करेंगे, लेकिन हमारा संगठन मजबूत हुआ है। अब अजय लल्लू का हारना क्या माना जाए, क्या ये दावा खोखला साबित हुआ?
देखिए, उत्तर प्रदेश में प्रियंका गांधी की एकमात्र उपलब्धि यह है कि कांग्रेस जो चर्चा से बाहर थी उसको वो किसी तरीके से चर्चा में ले आई। मुझे उम्मीद थी कि उन्हें शायद पांच सीटें मिल जाएंगी, लेकिन वो पांच सीटों वाला प्रदर्शन भी नहीं कर पाई। उत्तर प्रदेश में उन्होंने कांग्रेस की डुबिया लुटिया डुबोई और पंजाब में भी उन्होंने कांग्रेस की लुटिया डुबोई। तो प्रियंका गांधी पर दो जगहों पर कांग्रेस की लुटिया डुबोने का श्रेय प्रियंका गांधी को जाता है।
बिल्कुल ठीक।
ABP News आपको रखे आगे।